तुस्तो आज उड़ते उड़ते हमारे इंडियन डिर्विज की एक महत्पून खबर आई दा इंडियन एक्सप्रेस, फानिशल एक्सप्रेस और अन्य कई न्यूस पेपर के माध्यम से कि अब हमारी और आपकी गरीबरत एक्सप्रेस नहीं चलेंगी मतलब कि अब गरीबरत एक्सप्रेस का आखरी समय आ चुका है वैसे ये गरीबरत एक्सप्रेस बहुत पुराणी नहीं है इनको 2005 में शुरू किया गया था ताकि जो लोग महंगे AC प्रिम्यम ट्रेंस का मता नहीं उठापाते उनको सस्ते में ही AC का सफर करवाया जाए पर दुख की बात ये है कि अब जल्दी हमारे इंडियन डेल्विज में से गरीबरत एक्सप्रेस हमें छोड़ कर चली जाएंगी देखो हमारे इंडियन डेल्विज ने इनको बंद करने से पहले जरूर कुछ न कुछ सोचा होगा सबसे पहली बात ये है कि गरीबरत ट्रेंस की जो कोचिस होते हैं वो बाकी कोचिस से काफी अलग होते हैं इनके कोचिस होते तो ICF रेक्स कही हैं पर सच कहें तो ICF कोचिस की तुनला में ये कुछ अलग होते हैं और इनकी स्पीड भी हमारे नॉर्मल आईसेफ ट्रेन से थोड़ी अधिक होती है। अब जब हमारे सभी ट्रेन्स को लेजबी फाइट किया जा रहा है तब ऐसे में गरीब रत बहुत ही अकेले हो जाती। इस ट्रेन का साइड मिडल बर्ट इसको सबसे अलग बनाता है और यही साइड मिडल बर्ट इसको लेजबी में कन्वर्ट करने में सबसे बड़ा रोडा था। हमसफर एक्सपर्स में रिप्लेस कर दिया जाएगा और इसकी तारीक होगी 29 सप्तमबर 2018 अब गरीब रत के हमसफर एक्सपर्स में रिप्लेस होने से आपको क्या फायदा होगा और नुकसान होगा सबसे पहले बात करते हैं नुकसान की तो यहां गरीब रत के हमसफर एक्सप बहुत बड़ी शती तो नहीं है पर फिर भी आप साइड मिडल बर्थ का मज़ा नहीं ले पाएंगे वैसे भी बहुत लोग के लिए साइड मिडल बर्थ एक परिशानी का सबब था बात करें फाइदे की तो लच्बी डेक्स मिलने से अब इन ट्रेंज की स्पीड काफी बढ की हो जाएगी पर ज़रूरी नहीं है कि यह हमेशा ही 140 की रफ्तार से चलें वो डिपेंड करता है कि ट्रैक कैसा है और उस ट्रैक पे स्पीड लिमिट कितनी है पर लच्बी कोचिस होने से जाहिर तौर पे इनकी स्पीड थोड़ी बर ज़रूर जाएगी दूसरा फाइदा ये होगा कि आपको इन ट्रैन्स में अब सुर्धाय भी काफी अच्छी मिलेंगी टी कॉफी वेंडिंग मशीन्स, CCTV कैमराज, एक्सेक्टरा जो आपकी जर्डनी को और सुखत बनाएंगी तीसरा सबसे यादा फाइदा ये होगा कि एलजबी कोचिस होने से इन ट्रैन्स मे गोड ब्लस यौ अल